तो दादी नानी की कहानियाँ तो बहुत बार सुनी होंगी आप लोगों ने, लेकिन आज मैं आप सबको डॉक्टर की कहानी सुनाती हूँ कि डॉक्टर, मेरा बच्चा बीच में इतना बीमार हो गया था, तब डॉक्टर ने बोला उसको कि लोहे की कढ़ाई जो है ना उसका खाना खिलाओ इसको, तब इसके अंदर जो आयरन की कमी है वो पूर्ति हो जाएगी। तो मैं अपने बच्चे के लिए आज लोहे की कढ़ाई ख़रीद के लाई हूँ और आज इसी के अंदर मैं सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। डॉक्टर का मानना है कि इसके अंदर सब्ज़ी खाने से बच्चा जो है एकदम तेज़ दिमाग का होगा और जो भी उसके अंदर आयरन की कमियाँ हैं वो जल्दी से पूरी हो जाएंगी। तो जल्दी से मैं मार्केट गई और मार्केट से ये कढ़ाई ख़रीद के लाई हूँ, लोहे की है। तो आज मैं इसके अंदर ही सब्ज़ी बना रही हूँ, तो आप लोग देख सकते हैं। तो आज मैं इसके अंदर भिंडी और आलू की सब्ज़ी बना रही हूँ, जिसके अंदर मैं सरसों वाला मसाला डालने वाली हूँ। एकदम मछली वाला स्वाद आने वाला है दोस्तों। ये सब्ज़ी खाकर तो कोई भी कहेगा कि वाह क्या बात है। तो ये इस सब्ज़ी को बनाने के लिए हमने सरसों और लाल मिर्च का तड़का दिया हुआ है और अपनी सारी भिंडी और आलू जो थी हमने यहाँ पे डाल दी हुई है और सभी को अच्छे तरीके से हमने हल्का सा फ्राई कर लिया है और उसके बाद हमने स्वाद अनुसार इसके अंदर नमक भी डाल दिया है। और नमक डालने के बाद हम इसके अंदर थोड़ा सा फ्राई होने देंगे पाँच मिनट तक। तब तक हम इसके लिए मसाले डाल लेते हैं। मैंने यहाँ पे दो चम्मच सरसों डाला हुआ है जिसको मैंने पीस के रखा था। डेढ़ चम्मच मैंने हल्दी पाउडर, डेढ़ चम्मच यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर लिया हुआ है और साथ में मैंने यहाँ अदरक लहसुन का पेस्ट लिया हुआ है। तो इस सबको भी हम यहाँ पे डाल लेते हैं और सबको अच्छे से मिक्स करके हम डालेंगे। मसाले को अच्छे से एक घोल तैयार कर लेंगे, एकदम गाढ़ा सा टेक्सचर जिसका हो जाए, ये देखिए। और फिर हम इसको साथ में ही सब्ज़ी में डाल देते हैं। इसके अंदर अदर कोई भी मसाला यूज़ नहीं किया है हमने। ये एकदम सब्ज़ी मछली की तरह बनती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है ये खाने में। और आज तो हम स्पेशली इसको लोहे की कढ़ाई में बना रहे हैं दोस्तों, तो आप समझ ही सकते हैं कि इसका टेस्ट कितना ज़्यादा ही अच्छा आने वाला है। तो इन सबको हम इतने ही पानी के अंदर हम इसको पका भी लेंगे। और साथ में मैंने एक साथ एक टमाटर भी कट करके डाल दिया हुआ है और इसको पाँच से सात मिनट हम लोग कुक होने देंगे ऐसे ही ढककर मीडियम फ्लेम पे। तो आप सबको अगर रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यहाँ पे दोस्तों हमारी सब्ज़ी बन के बिल्कुल तैयार है, आप लोग देख सकते हैं। ये देखिए एकदम सूख चुकी है, एकदम सूखी मछली की तरह ही बनी हुई है ये सब्ज़ी और खाने में तो बहुत ही टेस्टी बनी थी। तो ये अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ बनाकर ज़रूर ट्राई करें।